एक साइकिल का पहिया 11 किलोमीटर चलने में 5000 चक्कर लगाता है तो पहिए का व्यास ज्ञात कीजिए। हम जानते हैं कि पहिए द्वारा एक चक्कर में तय की गई दूरी चली गई दूरी बटे चक्करों की संख्या के बराबर होती है। यहाँ हमें प्रश्न में क्या दिया है, 11 किलोमीटर चलने में 5000 चक्कर लगाता है साइकिल का पहिया, तो चली गई दूरी है 11 किलोमीटर, चक्करों की संख्या है 5000। तो पहिए द्वारा एक चक्कर में तय की गई दूरी होगी 11 किलोमीटर बटे 5000। अब हम जानते हैं कि एक किलोमीटर 1000 मीटर के बराबर होता है और एक मीटर 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है। अर्थात यदि हम पहिए द्वारा एक चक्कर में तय की गई दूरी को सेंटीमीटर में ज्ञात करना चाहें तो हमें यहाँ इसे 1000 गुणा 100 से गुणा करना पड़ेगा। तो मान कितना हो जाएगा? मान हो जाएगा 11 गुणा 1000 गुणा 100 बटे 5000, इतने सेंटीमीटर। हमने क्या किया, हमने किलोमीटर को सेंटीमीटर में बदलना है तो हमने इसको 1000 से गुणा किया इंटू 100 से गुणा किया, क्योंकि एक किलोमीटर 1000 मीटर के बराबर होता है और एक मीटर 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है। अब इसे कैलकुलेट करते हैं हम, तो कैलकुलेट करने से ये मान आता है 220 सेंटीमीटर। अर्थात पहिए द्वारा एक चक्कर में तय की गई दूरी जो है वो 220 सेंटीमीटर है। तो एक चक्कर में पहिया कितनी दूरी तय करेगा? वो पहिए की परिधि के बराबर होती है। पहिए की परिधि है वो एक चक्कर में तय की गई दूरी है। तो यहाँ स्पष्ट हो गया कि पहिए की परिधि 220 सेंटीमीटर है, क्योंकि पहिए ने एक चक्कर में जो दूरी तय की है वो 220 सेंटीमीटर है, इसलिए पहिए की परिधि 220 सेंटीमीटर है। अब हम मान लेते हैं कि पहिए की त्रिज्या आर है। हमने मान लिया कि पहिए की त्रिज्या आर सेंटीमीटर है, तो परिधि हमारी 220 सेंटीमीटर है, आर त्रिज्या है, परिधि होती है 2 पाई आर, परिधि का सूत्र है 2 पाई आर, इसलिए 2 पाई आर का मान हो गया 220 के बराबर। परिधि 220 को हमने बराबर कर दिया 2 पाई आर के, तो आर का मान हमें यहाँ से मिल जाएगा। आर कैसे ज्ञात करेंगे कि आर बराबर हो गया 220 बटे 2 पाई, 2 पाई को हम वज्र गुणा में दूसरे पक्ष में ले गए, ये उसका दूसरे पक्ष में नीचे की तरफ चला जाएगा, हर बन जाएगा। अब पाई का मान हम यहाँ बाईस बटा सात लिख देते हैं, तो आर बराबर हो गया 220 गुणा सात बटे दो गुणा बाईस, अर्थात मान हो गया, मान हो गया 35 सेंटीमीटर। मान हो गया 35 सेंटीमीटर। इसलिए जो परिधि की त्रिज्या है वो 35 सेंटीमीटर है। अब प्रश्न में देखते हैं कि हमें पहिए का हमें पहिए का व्यास ज्ञात करना है। तो यहाँ हमने पहिए की त्रिज्या ज्ञात कर ली है 35 सेंटीमीटर, इसलिए जो व्यास होगा, व्यास हम यदि त्रिज्या को दो से गुणा करेंगे तो व्यास हो जाएगा, अर्थात 35 गुणा दो सेंटीमीटर पहिए का व्यास है, जो 35 गुणा दो सत्तर सेंटीमीटर आता है। इसलिए पहिए का व्यास जो हमें ज्ञात करना है वो 70 सेंटीमीटर है।